subscribe to my channel and tap on the bell icon so that you will never miss an update तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे नेम टेंपलेट बना के अपने बाइसिकल पे लगाए और कैसे करें मेटल को इचिंग तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि मेटल इचिंग प्रोसेस एक्च्वल में होती क्या है अगर आशान शब्दों में समझाए जाए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आप किसी भी मेटल सर्फेस पे ऐसा इंडेप्ट नाम आप इच कर सकते हैं अगर आप यहाँ से तो यह जो देखेंगे तो यह डेप्थ में नाम बना हुआ है तो दोस्तों इस इलेक्रोलाइटिग इचिंग प्रोसेस से आप किसी भी वाटल चाहे आपकी वाटर बोटल हो कोई किचन हो ह्लाँ या कोई हात में ब्रेस्लेट बनाना चाहते हो या गल्य में कोई most of metal surface पे आप यह metal itching से आपका नाम या लोगो बना सकते है जबकि यह electrolytic itching process है इसके लिए आपको किदर से भी कुछ भी chemical भाहर से मंगवाने की ज़रूरत नहीं है यह बहुत ही आसान experiment है इसके लिए सिर्फ आपको चाहिए salt water यानि नमक का पानी और एक 9 volt की DC battery या 12 volt की DC battery जो कि हर घर में usually use की जाती है अगर नहीं भी है तो आपको आपकी bike में 12 volt की battery जरूर मिल जाएगी तो उससे यह process हो सकती है अगर वीडियो पसंद आती है तो आपके friends के साथ भी शेयर कीजिए ताकि सभी को पता चल जाए यह lockdown में बहुत ही simple experiment है जो कि आप घर बैटे कर सकते है और ऐसे ही आने वाली interesting scientific experiment के लिए मेरे चानल को subscribe करना था कि सबसे पहले आप मेरी आने वाली वीडियो को देख सके So let's get started So friends यहाँ पर आप देख सकते है यह सेस का stainless steel का मैंने equipment लिया है जो कि most of kitchen में यूज होता है इसे में bicycle के लिए name plate बनाऊगा यहाँ पर आप मेरे bicycle देख रहे है यहाँ पर जो समने वाला जो shocker की पैर है इसके आगे यहाँ पर जो space दिख रही है वहाँ पर में name plate यहाँ पर screw करने जा रहा हूँ तो मैं marking करके लोगा बराबर उतने ही size की और circular profile में ताकि दोनों side की profile same आ जाए तो उसके बाद हम इसकी cutting करेंगे आप most of circle पे surface पे metal leaching कर सकते है तो यहाँ पर जो हमने marking किया है circular profile उसको हम tangentially cut करेंगे tangentially इसलिए दोस्तों ताकि जो curve profile है उसे हम वह filing से उसे curve shape दे देंगे तो फिर से एक बार इसे marking कर लेते है ऐसा radial profile यहाँ पर और जो edges दिख रहे हैं वह तो हम filing से निकाल देंगे तो इसे tight कर लेते हैं चोटे से voice पर और उसकी edges निकाल लेए filing से तो यहाँ पर मैंने flat file यूज की है आप भी flat file यूज कीजे वह अचार रहेगा तो जो edges दिख रहे हैं उसको मैं filing करके बराबर circular profile में cut करके लूँगा या file करके लूँगा यहाँ आप देख सकते हैं मैंने selective use की है हमारी metal strip पर या पटी पर ताकि scratches ना आये तो दोनों side की curve आप यहाँ पर देख सकते हैं कि circular हो गई है तो यहाँ पर मैं drilling का marking कर रहा हूँ ताकि हम दोनों side में screw लगा कर उसे cycle पर fit कर सके तो यहाँ पर मैंने drilling की marking कर लिये center निकाल के और य यहाँ पर हम EM5 का screw इसको इसको इस्तमाल करने जा रहे है तो उसी size के drilling भी होगी दोनो side में तो उसी हिसाब से हैं EM5 के हिसाब से ही drilling कर के लिए के दोनो side पर तो यह चोटा सा आप यहाँ पर screw देख सकते हैं यह अब EM5 के marking के हिसाब से ही हमने drill कर लिये तो यह आसानी से जाएगा तो यहाँ पर मैं इस पर masking tape लगा रहा हूँ मस्कीन टेक लवाने के बाद आप जो भी नाम अपना करवाने चाहते हैं मैं आप फ्राइड़ लिकवाना चाहता हूँ तो इस पर मैं फ्राइड़ नाम glue कर दूँगा आप अपना चाहिए तो लोगों भी इस पर चिपका सकते हैं कोई भी नाम का तो इसे फ्राइड़ दोस्तों इसे बिल्कुल डिजॉल करके लिए ना है बिल्कुल अच्छी तरह से डिजॉल करके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं जब जो भी लेटर मैंने कट किये हैं सिर्फ वही यहाँ पर चमक रहे हैं और उसी का ही इचिंग होगा वही मेटल सर्फस को एक्सपोज यह देख सकते हैं आप चाहे तो इसमें बैटरी सोर्स भी कर सकते हैं नाइन ओल्ल का या बारा ओल्ड का अीसा कोई भी यूजज कर सकते हैं यहाँ आपका धायन की ंमस प्याइब तो इससे जिख्शन होगा तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने POS 2 एंड लगा थिया है है हमारे बेस मेटल को जिसे भी यूज का जिसे भी हम इच करने वाले और नेगेटिव एंड लगा दिया है मैंने नेल को तो यह प्रोसेस बेसिकली क्या होती है दोस्तो इलेक्ट्रोलाइट जो हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं वह नमक या साल्ट का वाटर जो की कंड़क कर दिये और अब मैं यहाँ पर वेट करके लग रहा हूं इलेक्ट्रोलाइट में यानि साल्ट वाटर में तो यह क्या करता है दोस्तों बेस मेटरियल का जो मेटरियल है जो की हमने एक्सपोज किया है या मिसाल के दोर पर यहाँ पर एफ लीजिए फ लेटर तो वह बेस मे काला काला दिख रहा है आपको इधर वह निकला हुआ या इच्ड मेटल है जो की हमारे बेस मेटल से निकला है वह ऐसे ही दीरे-दीरे करके उसमें वह डेप्थ क्रियेट होती है यह मेटरियल रिमूव होके तो इसे बार-बार क्लीन करके लिजिए यह थोड़ इदर का लगता है वह मेटरियल सर्फस से रिमूव होने में अब जबके हमने इसको साइड बाकी के जो लेटर छोड़ के जो साइड है उसमें हम टेप लगा दिये थे तो वह अफेक्ट नहीं होगा कोई भी अब मैं यहाँ पर इससे टेप हटा देता हूँ तो आप देख सकते ही इ इसमें आप देख सकते है यह बड़ या कॉटन बड़ होता है उससे में इसमें ब्लाक पेंट लगा रहा हूँ और यह हलका सा लगाऊंगा बिल्कुल यह बाद में इसे वाइप करके लूँगा यह थोड़ा सा एक कूल एफेक्ट देगा आप देख सकते ही यहाँ पर और ज्यादा हाइलाइट भी हो जाएगा हमारा नाम जो हमने यहाँ पर इलेक्ट्राइटिक इचिंग करके बनाया हुआ है तो यहाँ पर हम यहाँ फाइव का हमने जो स्कूरू लिया है उसके नीचे दो नट दिख रहे होंगे आपको उसे हम आपस में चिपका देंगे मैंने सबसे पहले इसे सूपर ग्ल्यू यानि फेविक से इसे चिपका दिया है लेकिन यह पर्मन नहीं होगा तो इसके लिए हम पर्मनेंट चिपकाने के लिए यूज करेंगे इपाक्सी रेजिन या अरेल डेड बोल सकते हैं यह एक रेजिन है दोस्तों यह बहुत से mix कर देगे और बाद में इसे apply करेंगे हमारे दोनों जो हमारे जो set किए हमने nut के उसको apply करेंगे इसमें care लेने के बात है कि आप thread में ना जाने दे यहीं तो वह बहुत hard होगा निकालने के लिए तो इसे 24 hours सूकने के लिए छोड़ दे जब hard होगा तब हम use करेंगे तो य तो यहाँ पर मैं सबसे पहले फेवी क्विक से या आप सुपर गूरू बोल सकते हैं उससे मैं इधर पर लॉक करने जा रहा हूँ यह दोनो नट उसकी फ्रेम पर बाद मैं इसे चिपका दूँगा सेम सलुशन से हमने जो यूज किया है वो यह बोल चिपकानी नट चिपकानी के लिए आपस में तो इसी से यह पॉक्सी रेजिन से में इसे चिपका दूँगा तो इसे भी 24 आवर सुकने के बाद यह कूल सा हमारे जो नेम प्लेट बना है इसे हम यहाँ पर लॉक कर देंगे आप देख सकते हैं यहाँ मैंने तो यहाँ पर फ्राइडे बना दिया है यानि फ्रीमेल डिप्लेस्मेंट इंटेलिजेंट डिजिटल असिस्टेंट यूथ वाला आप चाहे तो अपना नाम खुद का नाम इस पर इच कर सकते हैं लोगों कोई चाहिए या कोई अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करना मैं ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लेके आता हूँ सिर्फ आपके लिए गाइस और शेयर भी करेए आपके फ्रेंड के साथ ताकि उनको भी यह कूल सी ट्रिक पाता चल जाए तो सी यू इन नेक्स आपके लिए को पाता चल जाए वीडियो आपके लिए एचाइस्टा आपके का लिए और ऑम झापके लिए भाके सी टूू।